प्यारे विदार्थियों स्वागता है आप सभी का वैदिक गनित की स्पाठशाला में अभी तक हम अपने साथ सुत्र कर चुके हैं और आज हम बात करेंगे वैदिक गनित के एक और महतकुन सुत्र की यह हमारा आठवा सुत्र होगा और सुत्र का नाम है पूर्ण अपूर्णा भ्याँ पैरे बच्चों संस्कृत के शब्द है शब्द सुत्र है इस वैसे शुरू में आपको थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है अगर इस सुत्र की हम बात करें तो इसका संदी विशान अगर हम करते है आपको इसको अहिसा रिओ करने में किस्तरे से विए नजर आ सब्सक्राइब की पूर्णा पूर्णा भ्याम की अपक पूर्ण और यहां इसके नाम से क्लिर हो जाता है सारा कुछ जो सुत्रा इसका जो अर्थ है वो है पूर्णता और अपूर्णता से अर्थ है इसका जो वो है पूर्णता और अपूर्णता से जैसे इसके नाम से प्लियर है पूर्ण अपूर्ण अपूर्ण अभ्याव यानिके पूर्णता और अपूर्णता से बाई कंपलिशन और नोन कंपलिशन यह इसका प्राप्दी कार्थ होगा है अब इसका उपयोग है वो कहां पर किए जाता है वैसे सभी सुतरों का परियोग अनेग किए आता है तो क्योंकि हम बेसिक कर रिये हैं सुत्र का आर्ष जान रहे हैं और किस्ते क Israelites उत्रका आप परियोग के लारे उसके बाहरे में सुल रहे हैं तो इसका एक समाने से लोंको देखें पिलयुत тут yeah आगे 2 बाद करें कि एक समिकल को पूर्ण और पूर्ण मतलों परफेक्ट सकस्घ動画 है अ कुछ 국भ स्केर या पूर्ण गर्ण पर्फेक्ट क्यों कि बनाकर चर का मान ग्याद करने के लिए यहां पर उपयोग की अगर बात करें तो यह हो गया हमारे पास कि इसका जो प्रियोग है उसका जो प्योग है सुतर का यहां पर गयाता है समिकर को प्रफेक्ट स्केर या प्रफेक्ट क्यों पूर्ण गहन बनाकर जो उसमें चर है जो वैरियेबल है उसका मान ग्याद करने के लिए किया जाता है अब इसको समझते हैं दो एक्जम्पल की साहिता से हम इसको समझते हैं सबसे पहला जो हम एक्जम् y ब्राबर है 8 और xy ब्राबर है 15 तो x-y का माज ग्याद कीजिए इस x plus y is equal to 8 and xy is equal to 15 then find the value of x-y अब इसका solution देखते है solution 1 यहाँ पर हमारे पास क्या given है x plus y is equal to 8 और xy that is equal to 15 हमें value file करने है कि इसकी x-y की अब यहाँ से हम क्या करेंगे x-y का perfect square भुना लिखते है इसको हम लिख रहे है x plus y is equal square plus 4xy पेले तो इक बार इसको समझे लेते हैं यह हुआ कैसे अब देखो x minus y square that is equal to x plus y is equal square plus 4xy लिखा है इसके अदंटी अप्लाई करते तो यह होता है x square plus y square minus 2xy इसके जब अब अदंटी अप्लाई करते तो यह है x square plus y square plus 2xy और यह होगा हमाण पास plus के 4xy यह तो बड़बड होगी यह तो minus के है और यह plus के होगी अब देखो x square यहां पे रहा y square यहां पे रहा यहां पे minus के 2xy है और यहां पे plus के 6xy है यहन कि हमें इसको क्या करना पढ़ेगा माइनस करना पढ़ेगा यहां पे हम क्या कर देते हैं माइनस कर देते हैं यह के अब यह हम इसको use करेंगे अब इसकी सायता से हम यह values कर रख रहते हैं तो यह value रखेंगे x plus y की value 8 है तो 8 का square 64 हो जाएगा minus 4 into xy की value 15 है तो 4 into 15 4 की 15 के साथ multiply करेगे 4 की हमे 15 के साथ multiply करेगे यहां पे भी आप लिखना चाहूं को लिख सकते हो कि यह 8 का square लिख है यहां पे हम value रिकार रहे है x minus y square यह x minus y square that is equal to 64 minus 60 कितना आ जाएगा 4 आ जाएगा यहां पे x minus y की value कितने आ जाएगी plus minus root 4 यहां से x minus y की value आ जाएगी plus minus 2 तो यह हमारे पास इसका answer है इसको और आगर भी बढ़ाए जासकता है अगर आप से x और y की value की पुछे तो आप देखो x plus y की value तो कितनी है 8 x plus y की value तो कितनी है 8 और x minus y की value कितनी है एक बार तो 2 ले रहते हैं तो इं दोनों कम solve कर देंगे अब इनको solve करेंगे तो plus करें तो यह cancel हो जाएगे 2x is equal to 10 x is equal to 5 यह cancel होगे जब plus किया तो 2x is equal to 10 x is equal to 5 अब x की value 5 इसमेर कहेंगे तो 5 plus y is equal to 8 y is equal to 3 तो यह x और y की value भी आ जाएगी तो खिर किसी तरह से second part है जो x minus y is equal to minus 2 लेके हम इसको solve कर देंगे तो इस तरह से जो variable health की value भी हम निकाल सकते हैं तो एक तो यह हुआ हमारे पास कि हमने perfect square बना लिया x minus y is solve square x plus y is solve square जो terms है उनको use करके हमने value निकाल लिए एक और जैसे perfect क्यों कुलाना है पूर्ण गर मुनाना है जो उस case में हम किस तरह से चलेंगे वो भी देख लेते हैं एक बार यहां से अगर हम इसको लिख दे तो x minus y इसकी value प्लस minus 2 और अगर इसको देखे हम हम इसको पूर्ण गर मुनाना है यहां पे solution second की अगर हम बात करें solution second यह हमारे पास x cube प्लस 6x के आग प्लस 11x प्लस 6 is equal to 0 अब आप देखेंगे कि a plus b it's all cube यह होता है a cube plus b cube plus 3ab into a plus b अब यहां पे देखो x है x plus constant term यहां पे 6 है तो 1 का cube होता है 1 2 का cube होता है 8 अब यह ज़्यादा होता है तो यही ले लिते हैं यह हमारे पास 6 है 8 से less है जिससे जहां पे cube करके देख लेंगे जिससे less होगा वह वार लेंगे 2 का cube हमारे पास 8 बनता है तो 2 ले लेंगे तो यह लेंगे x plus 2 का cube होता हम लेंगे हम कित्ता मिलेगा x cube plus 2 cube plus 3 into x into 2 3ab into a plus b यादिके x plus 2 यह होगा हमारे पास x cube plus 2 cube 8 बनता है यह 6x और यह x plus 2 और यह बनता हैगा हमारे पास x cube plus 8 plus 6 x square plus 12 x अब वन इसको क्या करते हैं इसको powers के साफसेट decreasing order में लिए लिते है x cube फिर 6 x square फिर 12 x और फिर 8 ऐसे लिता है अब यह हमारे पास perfect cube है इसको हम perfect cube बनाएंगे इसको हम perfect cube बनाएंगे अब इसको perfect cube बनाने के लिए आप देखें हमें क्या क्या चाहिए x cube हमारे पास है लिख दिया हमने x cube है हमारे पास plus 6 x square यह भी है हमारे पास plus 12 x यहाँ 11 x है और यहाँ पे मैं अगर 12 x लिखता हूँ तो 1 x extra लिख दिया और plus 8 चाहिए है plus 8 मैं लिखता हूँ तो इसको balance करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा देखो यहाँ हमारे पास 11 x ते मैं इसको 12 x किया तो मैं minus x कर देखता हूँ और यहाँ पे हमारे पास plus 6 ते मैंने इसको plus 8 लिख दिया तो मैं minus 2 कर देखता हूँ that is equal to 0 तो यह step आपको ज्या लबना है यहाँ पे मैंने क्या किया कि 12 x minus x 11 x और 8 minus 2 6 यह यूज़ कर देखेंगे यह जो part है यह वाला यह हो गया x plus 2 its whole cube इसके हिसाफ से है क्योंकि यह हमारे पास क्या था x plus 2 its whole cube इसकी जेगे पर यह देखेंगे और क्या बचा माइनस x और माइनस 2 बचाए इसमें से मैं अगर माइनस कोमन ले दूँ हमारे पास कितना आ जाएगा x plus 2 equal to 0 अब देखेंगे हमने perfect q बना दिया ने इसको तो जब हमने इसको perfect q बना दिया थे आप इसको ध्यान से देखेंगे एक्स प्लस 2 common आ रहे हैं अंदर देखें क्या राप एक तो रहागा x plus 2 इसो इसको थे और यह बाहर ज़ा यह तो इसकी जगह पर बना अब हम क्या करेंगे क्योंकि यह 0 के equal है तो इनको अलग अलग से 0 के equal रख देगे हम इसको क्या करेंगे अलग अलग से 0 के equal रख देगे अब हम x plus 2 को 0 के साथ equate करके हैं तो x की value आगी minus 2 x की value minus 2 आगी अब दूसरा पार्ट यह है वारे पास यह है x plus 2 its all square minus 1 is equal to 0 x plus 2 its all square is equal to 1 x plus 2 is equal to plus minus root 1 x plus 2 is equal to plus minus 1 एक बार थो x plus 2 1 k equal और एक बार x plus 2 minus 1 k equal x की value आगी 1 minus 2 x की value आगी minus 1 यहां से था और यहां से x की value minus 1 और minus 2 x की value आगी हमारे पास minus 3 हमारे पास x की वेल्यू जो variable है उसकी वेल्यू आगी minus 1 minus 2 or minus 3 minus 1 minus 2 or minus 3 तो यह हमारे पास इसका solution हो गया तो प्राइब चो यह हो गया हमारे पास जो हमारा 8 वैतिग गनित का सुत्र है उन अपूरणा भ्यां उसका अर्थ और उसका जो उपयोग एक समान्य रूप से उपयोग से गए रूप से रूपीर्स करें क्योंकि अभी हम Basic Course कर रहे तो फिलान एक समान्य से उपयोग करें जो इसका अर्थ है व हम बात कर रहे हैं यहां हमने सीखा किem programme सुत्र है इसकी सायता से हम परफेक्ट स्केयर या परफेक्ट क्यूब पूर्ण वर्व या पूर्ण घन बनाकर हम जो चर है या फिर जो वेल्यू पूछी गई है उसका मान हम ग्याप कर सकते हैं तो प्यारों दार्चियों आज के इस वीडियो लक्षर में इतना ही अगर आपको वीड झ справ कर सकते हैं तोronsом है ठीपर Sangat मैं जो रंप si तोन कर सकते हैं वीडियों वह सिंग्थ मान का ऑद।क। झाल को वेल्यू से हम झाल बनाभ्याप कि लगक्पा को